जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडलो लाडलियों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ARMY ACADEMY पर। दोस्तों आप सभी को पता है SSC GD exam ये अब अंतिम दो दिन बचे हैं, अंतिम दो दिन यानी आखिरी दो दिन का समय बचा है। अब आपको इस समय को किस प्रकार यूटिलाइज करना चाहिए और अंतिम दो दिन में क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, दिमाग को आपकी मनोस्थिति को किस प्रकार होना चाहिए समय मैं आपको बताऊं लाडलो। तो आप सभी जितने भी बच्चे हैं जिनके अंतिम के दो दिन बचे हैं, अब पेपर होने में कोई शक नहीं है और आपकी तैयारी लाड दो। सबसे पहले मैं बता दूं सबसे ज्यादा फायदा किसको होगा, ये एक लाइन सबसे ज्यादा पूछी जाती है कि सर इस बार सबसे ज्यादा फायदा किस को होगा। तो पहली बात तो ये कि इस बार नहीं हर बार भी सबसे ज्यादा फायदा सिर्फ मेहनत करने वाले को और पढ़ाई करने वाले का ही होता है। जिसने पढ़ाई की है उसको फायदा होगा, जिसने मेहनत की उसको फायदा होगा लाडलो, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है, इसमें कोई शक ही नहीं है, ध्यान रखना। तो सबसे ज्यादा फायदा पढ़ाई करने वाले और मेहनत करने वाले को होगा, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अंतिम दो दिन में अब आपको क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं, देखो लाडलो आपके आखिरी दो दिन बचे, आपको इसमें एक तो मंत्रिमंडल और करंट जीके के टोटल क्वेश्चनों का रिवीजन करना चाहिए। ठीक है, अंतिम समय है, करंट जीके का कोई भी क्वेश्चन अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ी है तो आपको एक बार अच्छे से करंट जीके का पूरा रिवीजन करना चाहिए, साथ ही मंत्रिमंडल पढ़ना चाहिए, बेहद जरूरी है। ठीक है, जीके के और भी जैसे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उनको आपको रिवीजन करना चाहिए आखिरी दो दिन में। दूसरी बात, अपने मन को इससे ज्यादा उबा के ना घबराए नहीं कि मेरा एग्जाम जल्दी है, मेरा ये जल्दी है, मेरा ये है वो है, ज़्यादा टेंशन लेने का जरूरत नहीं, दिमाग पे प्रेशर नहीं रखना है। आपकी तैयारी अच्छी है ये मान के चल के अपने विश्वास रखिए अपने आप पे और बहुत ही अच्छे से पेपर में आंसर करिए बेटा। ठीक है, तो आखिरी समय है, तो एक तो आपको इस समय मंत्रिमंडल पढ़ लेना चाहिए। दूसरा रीजनिंग और मॉडल पेपर, आपको रीजनिंग और मैथ के जैसे अलग से मॉडल पेपर इस समय निकालने चाहिए ताकि आपके सभी प्रकार के टॉपिक का एक एक बार रिवीजन हो जाए। मॉडल पेपर अंतिम समय आपको सिर्फ मॉडल पेपर मिलाना चाहिए। करंट जीके, जीके और साइंस के कुछ नोट्स पढ़ने चाहिए। बाकी मैथ और रीजनिंग के लिए आपको सिर्फ मॉडल पेपर मिलाना चाहिए। जो टॉपिक मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन आपको नहीं हो रहा उस टॉपिक के संबंधित कुछ क्वेश्चन देखने चाहिए। यह आखिरी समय में आपको इस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए अंतिम दो दिन में। ध्यान रखिए, हिंदी के लिए अब मॉडल पेपर मिलाइए, साथ में पर्यायवाची, पर्यायवाची हो गए, विलोम शब्द हो गए, इन सभी का मुहावरा, लोकोक्तियां, एकार शब्द, वाक्य के लिए एक शब्द, इनको आप एक बार रिवीजन कर डालिए, क्योंकि पाँच छह घंटे सात घंटे अगर आपने हिंदी किताब लेके बैठ दी तो सब पढ़ दोगे। तो अंतिम समय में एक बार इनका सभी का रिवीजन कर दिए, जो हिंदी की वोकेबलरी है नहीं, जो याद करने वाली चीज़ है इन सभी की। मैं तो रीजनिंग को आप मॉडल पेपर से हल करिए, यानी आखिरी समय अब आपके पास मॉडल पेपर होगा उससे आप अंतिम समय में इसको हल करिए लाड लो, और बहुत ही बढ़िया से।
बहुत ही बढ़िया से आप पेपर देना, अपने ऊपर विश्वास रखना। अब मैं आपको एक बात बता लाड लो कि आपने अगर पिछले दिनों में मेहनत की है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज का और कल के दिन से एक दिन से कोई धुरंधर या तीरंदाज नहीं बन जाएगा। अगर आपकी पहले की मेहनत है और आपने इस प्रकार से रिवीजन किया अंतिम दो दिनों में, तो आपका नंबर कोई रोक नहीं सकता। अपने ऊपर पूरा विश्वास रखना है, अपनी तैयारी पे पूरा विश्वास रखना है, अपनी मेहनत पे पूरा विश्वास रखना है और एक अच्छे से बहुत ही शानदार तरीके से शांत मन के साथ पेपर अटेंड करना है। अंतिम समय है, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। अगर आप, आप में क्यूरियोसिटी ये ज़्यादा घबरा जाएगी, उत्सुकता बढ़ेगी पेपर के प्रति, तो आप गलत कर लोगे, आते हुए क्वेश्चनों को भी गलत कर लोगे। इसलिए शांत रहिए, बस मस्त रहिए, मस्ती में रहिए, कोई बात नहीं। इतने दिन आप पढ़े हो बहुत ही अच्छे से, अब इन इन चीज़ों का जो मैंने बताया इस प्रकार से आप एक एक बार रिवीजन कर लीजिए, बस आपका नंबर पक्का है मेरे लाड। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।